नमस्कार, जय हिंद। Itihas vimarsh में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज इस विमर्श में हम चर्चा करेंगे राष्ट्रीय सेवा योजना के जो विभिन्न प्रमाण पत्र दिए जाते हैं, ए, B और C सर्टिफिकेट, इनके संदर्भ में आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। मुझे बहुत दिनों से कुछ बच्चे कह रहे थे कि NSS पर कोई आप नया वीडियो लाएँ, NSS में ये प्रमाण पत्र किस प्रकार मिलते हैं, इनके लिए क्या मुख्य हमें योजना बनानी पड़ती है, किस प्रकार से इसकी परीक्षा होती है, ये तमाम प्रकार के प्रश्न बच्चे मुझसे कई बार कर चुके थे। मैंने पिछली वीडियो में कुछ इस तरह की चर्चाएँ की हैं जिनमें राष्ट्रीय सेवा योजना क्या है, कैसे इससे जुड़ सकते हैं, कैसे विभिन्न शिविरों में हम भाग ले सकते हैं जो बड़े शिविर हैं, आरडी परेड है या नेशनल कैंप है और अन्य, तो इनमें किस प्रकार से हम भाग ले सकते हैं, ये सारी की सारी चीजें मैं पिछले तीन चार वीडियोस में चर्चा कर चुका हूँ। आप चाहें तो वो सारी चर्चा आप इसमें देख सकते हैं। आज मैं केवल चर्चा करूँगा राष्ट्रीय सेवा योजना के प्रमाण पत्र परीक्षाओं के संदर्भ में, ए, B और C सर्टिफिकेट। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे राष्ट्रीय सेवा योजना के ए प्रमाण पत्र की, ए सर्टिफिकेट की। यह प्रमाण पत्र राष्ट्रीय सेवा योजना के उन वॉलंटियर्स को मिलता है जो प्लस टू के स्तर में पढ़ रहे हैं, यानी इलेवेंथ और ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं, उन्हीं विद्यार्थियों को ए प्रमाण पत्र की पात्रता होती है। और इसके लिए जो विद्यार्थी स्कूल में पढ़ रहे हैं उन्हें इलेवेंथ में राष्ट्रीय सेवा योजना में अपना पंजीयन कराना होता है। आपके यहाँ जो यूनिट है NSS की, आपको उस यूनिट में अपना इलेवेंथ क्लास में पंजीयन कराना होगा। पंजीयन के साथ जितनी भी गतिविधियाँ और जो, अ, प्रोग्राम्स राष्ट्रीय सेवा योजना के आपके स्कूल में संचालित होते हैं, उन सभी में आपको पार्टिसिपेट करना होता है। 120 घंटे प्रतिवर्ष के हिसाब से दो वर्ष में, यानी इलेवेंथ और ट्वेल्थ में 240 घंटे जब आप पूरी राष्ट्रीय सेवा योजना की गतिविधियों से जुड़े रहते हैं, तब आपको ए सर्टिफिकेट की पात्रता होती है। और तब विश्वविद्यालय में जो कोऑर्डिनेटर हैं उनके सिग्नेचर से और कुलपति के सिग्नेचर से आपको ए सर्टिफिकेट मिलता है। इन दो वर्षों में 20 घंटे प्रतिवर्ष आपको अभिमुखीकरण के लिए, ओरिएंटेशन प्रोग्राम के लिए रहते हैं। इनमें आप विभिन्न मुद्दों पर, अ, जानकारियाँ प्राप्त करते हैं, कुछ बौद्धिक सत्र भी होते हैं, विभिन्न, अ, जो विभागों के विद्वान लोग हैं वे आपको इस, इस सत्र में आकर चर्चा करते हैं। वो चाहे वो यातायात विभाग हो, महिला बाल विकास विभाग हो, शिक्षा विभाग हो, पर्यावरण विभाग हो, अन्य अन्य जो भी हैं, तो वो इसमें 20 घंटे आपसे चर्चा करते हैं। साथ ही साथ हम NSS क्या है, और इसके क्या योगदान है आगे समाज के माध्यम से आगे बढ़ने के लिए, वो सारी चर्चाएँ हम इन अभिमुखीकरण प्रोग्राम में, ओरिएंटेशन प्रोग्राम में प्रतिवर्ष 20-20 घंटे के हिसाब से लेते हैं। शेष जो 100-100 घंटे दोनों वर्ष के हैं, उनमें हम वे सारे कार्य करते हैं जो स्कूल लेवल पर, चाहे वो वृक्षारोपण अभियान हो, चाहे गणतंत्र दिवस परेड के संदर्भ में महाविद्यालय में जो कार्यक्रम आयोजित हो रहा है उसमें सहयोग हो, महाविद्यालय प्रांगण की या विद्यालय प्रांगण की साफ सफाई इत्यादि जो भी कार्यक्रम होते हैं, कार्यक्रम अधिकारी के नेतृत्व में हम उन प्रोग्राम्स में भाग लेते हैं। और जो आपको NSS की एक डायरी मिलती है, उस डायरी में इन सारे प्रोग्राम्स को हम लिखते हैं। तो प्रतिवर्ष के हिसाब से 120 घंटे, 120 घंटे, 240 घंटे इंटर पा, पास करने के साथ ही आपको ए प्रमाण पत्र मिलता है। और जो प्रमाण पत्र की परीक्षा होती है ए प्रमाण पत्र की, इसके लिए आपके कार्यक्रम अधिकारी, महाविद्यालय के प्रिंसिपल, साथ ही साथ जो जिला संगठक आपके हैं वो, अगर जिला संगठक आपके जिले में नहीं है तो कोई वरिष्ठ कार्यक्रम अधिकारी जो कम से कम ट्रेंड हो, या अगर वरिष्ठ ट्रेंड कार्यक्रम अधिकारी भी नहीं है तो, तो सबसे सीनियर कार्यक्रम अधिकारी हो, वो इस टीम का सदस्य होता है जो आपके प्रमाण पत्र परीक्षा लेते हैं। और वो वही प्रश्न लगभग पूछते हैं जो आपने राष्ट्रीय सेवा योजना में रहकर सीखा है। तो इस प्रकार से आपको ए प्रमाण पत्र की पात्रता होती है और वो प्रमाण पत्र आपको मिलता है। अब हम कॉलेज लेवल पर इस NSS के संदर्भ में चर्चा करते हैं। जिन बच्चों पर ए प्रमाण पत्र स्कूल लेवल पर मिल चुका है, वे बच्चे B प्रमाण पत्र की पात्रता प्रथम वर्ष में ही, यानी फर्स्ट ईयर में ही पा जाते हैं। ऐसे बच्चे राष्ट्रीय सेवा योजना में महाविद्यालय में अपना पंजीयन कराएँ NSS में, और उसके बाद एक शिविर करें जो लोकल शिविर संस्था स्तर का होता है, और उस शिविर को करने के बाद आपको B प्रमाण पत्र की पात्रता होती है एक ही वर्ष में, यानी 120 घंटे करने के बाद आपको वी प्रमाण पत्र मिल मिल जाता है। और इस B प्रमाण पत्र के लिए भी जो परीक्षा होती है उसमें जैसा कि मैंने पूर्व में बताया, वही टीम इसी तरह की आपके महाविद्यालय प्रिंसिपल, कार्यक्रम अधिकारी, जिला संगठक, समाज के कोई प्रबुद्ध व्यक्ति हैं वो, तो इस तरीके से ये लोग इस प्रमाण पत्र परीक्षा में आते हैं। और आपसे जो डायरी में आपके गीत दिए हैं, प्रेरणा गीत, इन गीतों के बारे में पूछ सकते हैं। वो आपको कम से कम चार गीत अपनी डायरी के जरूर उनकी जानकारी होना चाहिए, उनकी लय, उसको कैसे गाते हैं, वो चार गीत कम से कम आपको जरूर आना चाहिए। लक्ष्य गीत है, प्रेरणा गीत है, आह्वान गीत है, तो इस तरीके से, या हम होंगे कामयाब जो हम समापन के अवसर पर गाते हैं, इस तरह के ये कम से कम चार गीत और अधिक आए तो और अच्छा है। आओ जवान आओ, बदलेंगे तस्वीर गांव की, हम NSS के नौजवान, इस तरह के ये गीत हैं। इनको एक दुलारा देश हमारा प्यारा हिंदुस्तान, तो ऐसे जो राष्ट्रीय सेवा योजना के गीत हैं जो डायरी में आपके दिए हुए हैं, ये कम से कम चार गीत का आपको ज्ञान होना चाहिए, वह भी आपको इस परीक्षा में पूछते हैं। साथ ही साथ वैसे ही प्रांगण की साफ सफाई का है, महाविद्यालय में यदि कोई कार्यक्रम आयोजित होता है तो राष्ट्रीय सेवा योजना के वॉलंटियर्स जो है उसमें सहयोग करते हैं। तो इन सारी घटनाओं को आपको उसी डायरी में लिखना है। आपको डायरी ज़रूर लेना है और डायरी में लिखना भी है। और उस डायरी में जिस दिन का आप कार्यक्रम लिखते हैं, आपके सप्ताहांत में जब आपकी बैठक होती है शनिवार रविवार के समय पे NSS की, आप अपने कार्यक्रम अधिकारी से अपनी डायरी को अपग्रेड करा सकते हैं, अपडेट करा सकते हैं। जिससे बाद के समय में कई बच्चे क्या करते हैं, इकट्ठा कार्यक्रम करते रहते हैं और वैसी स्थिति में कार्यक्रम अधिकारी के ध्यान से भी वह चीज निकल जाती है कि ये प्रोग्राम कब हुआ, कैसे हुआ, उसकी डेट क्लियर नहीं हो पाती, फिर पेपर्स पलटे जाते हैं तो समय भी उसमें खराब होता है। इसलिए इन सारी चीजों से बचने के लिए अच्छा है कि हम एक या दो सप्ताह में अपने किए गए जो कार्य हैं उनके बारे में सारी रिपोर्ट अपनी डायरी में लिखें और उसके सिग्नेचर अपने कार्यक्रम अधिकारी से करा लें, क्योंकि उसके बाद वो अभिप्रमाणित होती है डायरी, प्राचार्य के सिग्नेचर से वो B सर्टिफिकेट के लिए आगे बढ़ा दी जाती है। तो ये ये हम करेंगे। साथ ही साथ शिक्षा या जो विकास की योजना है, विभिन्न योजनाएँ शासन स्तर पर भी हैं, महाविद्यालय स्तर पर भी बच्चों को क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए वह है, वो इन वॉलंटियर्स के माध्यम से भी हम सभी तक पहुंचाते हैं। तो ये सारी की सारी योजनाओं में हमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना है। जैसे अभी वर्तमान में हम देख रहे हैं वैक्सीनेशन का प्रोग्राम चल रहा है या मास्क, मास्क जो है वितरण का कार्यक्रम चल रहा है, तो इसमें राष्ट्रीय सेवा योजना के जो विद्यार्थी हैं वो सहयोग करते हैं। पूर्व में हम पल्स पोलियो प्रोग्राम है, नशा मुक्तिकरण है, या मतदान जागरूकता सप्ताह इत्यादि है, या पर्यावरण बचाओ रैली है, वृक्ष गंगा रैली है, दिवा शिविर कई लगाते हैं। तो इस तरीके से किसी स्थान विशेष के संदर्भ में भी हम काम कर सकते हैं। यातायात सप्ताह जब मनाया जाता है तो हम यातायात सप्ताह में सहयोग कर सकते हैं। वन्य प्राणी सप्ताह मनाया जाता है तो वन्य प्राणी का क्या महत्व है इसके बारे में हम वन विभाग से किसी व्यक्ति को लाके हम अभिमुखीकरण यानी ओरिएंटेशन को एक प्रोग्राम कर सकते हैं, जिससे हम अपने इन वन्य प्राणियों का संरक्षण कर सकें। हम अपनी प्रकृति को कैसे बचाएँ, उस किसी पर्यावरणविद को लेके हम इस तरह की चर्चा कर सकते हैं। और ये सारी की सारी जो चीजें हैं इन्हीं को हम अपनी डायरी में लिखते हैं और B प्रमाण पत्र की पात्रता हमें होती है। तो इस प्रकार से हम B प्रमाण पत्र परीक्षा को पास कर लेते हैं। एक ही वर्ष में वे बच्चे जो पहले ए प्रमाण पत्र प्राप्त कर चुके हैं और जो बच्चे पहली बार महाविद्यालय में आए हैं और फर्स्ट टाइम NSS उन्होंने लिए, यदि फर्स्ट ईयर में वो NSS लेते हैं, NSS से जुड़ते हैं, पंजीयन कराते हैं, तो उनको सेकंड ईयर में B प्रमाण पत्र मिलेगा। यदि वो सेकंड ईयर में पंजीयन कराते हैं तो उन्हें थर्ड ईयर में B प्रमाण पत्र की पात्रता होगी। क्यों? क्योंकि प्रतिवर्ष 120 घंटे आपको काम करना, सामाजिक सेवा से संबंधित काम करना अनिवार्य है।
जो कम्युनिटी इंगेजमेंट है वो आपका 100 घंटे का एक वर्ष में होना कंपलसरी है, तभी आपको B प्रमाण पत्र की पात्रता होती है। और ऐसे दो वर्ष, यानी जो कम्युनिटी इंगेजमेंट के प्रोग्राम है, चाहे हम यातायात सप्ताह में अपने ट्रैफिक पुलिसमैन जो हैं उनके साथ चौराहे पर हम उनको सहयोग करें, या लोगों को हेलमेट लगाने के लिए जागरूक करें, सीट बेल्ट बांधने के लिए जागरूक करें, तो कोई भी अगर हम कार्यक्रम करते हैं तो उनके सहयोग से कर सकते हैं। किसी हम गोदग्राम बस्ती में जाके काम कर रहे हैं तो वहां के सरपंच इत्यादि के माध्यम से हम उनकी जानकारी में ये कार्यक्रम करते हैं और हम उनसे चाहें तो एक अपने लिए एक प्रमाण पत्र भी ले सकते हैं कि ये बच्चे NSS के यहाँ आए, इस बच्चे ने यहाँ काम किया, बड़ा अच्छा काम किया। सड़क निर्माण से संबंधित जो गांव में छोटी मोटी पुलियां हैं, सड़कें हैं जो बेकार हो गई हैं, हम उनमें उनके निर्माण में सहयोग कर सकते हैं। हमारे साथ साथ गांव के लोग भी उसमें सहयोग करते हैं। तो इस प्रकार से जन जागरण अभियान के माध्यम से हम अपने काम करते हैं और इनके नोट करके रखते हैं, जिससे हमें आगे जाके B सर्टिफिकेट या C सर्टिफिकेट मिलता है। तो हम अपनी डायरी में इस प्रकार से 120 घंटे प्रतिवर्ष के हिसाब से लिखते हैं, जिसमें 20 घंटे उसी प्रकार से आपके केवल ओरिएंटेशन प्रोग्राम के हैं, आपके शिक्षा के क्षेत्र में क्या बदलाव हुए हैं, जैसे अभी हम न्यू एजुकेशन पॉलिसी है तो आप किसी ऐसे विद्वान को अपने कार्यक्रम अधिकारी के माध्यम से अपने महाविद्यालय में आमंत्रित कर सकते हैं जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी पर जानते हैं और उसके क्या क्या लाभ विद्यार्थियों को मिलने वाले हैं उस पर चर्चा कर सकते हैं। या रोजगार से संबंधित क्या क्या नए नए कोर्सेज हैं, अपने जो स्किल डेवलपमेंट के कार्यक्रम हैं, कौशल विकास से संबंधित कार्यक्रम हैं, आजकल न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ये एक वोकेशनल कोर्स के अंतर्गत भी आ गया है। तो इन सारी कार्यक्रमों के संदर्भ में हम जो ओरिएंटेशन प्रोग्राम करते हैं वो एक वर्ष, एक साल में, एक वर्ष में 20 घंटे के इस प्रकार के कार्यक्रम करेंगे। इन्हें भी डायरी में लिखना है। अगर ये कार्यक्रम एक घंटे का है तो एक घंटे हमने इसमें समय बिताया, दो घंटे किया तो दो घंटे बिताया, और इसका प्रमाणीकरण आपके कार्यक्रम अधिकारी देंगे। तो ये आपको डायरी में लिखना है। उसके अलावा जो हम फील्ड में काम करते हैं, समाज के साथ मिलकर काम करते हैं, जो सोसाइटी के बीच में जाके काम करते हैं, उन कार्यक्रमों के बारे में भी, क्योंकि हमारा या तो कार्यक्रम अधिकारी हमारे साथ जाते हैं या सीनियर वॉलंटियर कोई हमारे साथ जाता है। कई बार हम दो संस्थाएं मिलकर काम करती हैं, बड़े बड़े अभियान करते हैं, हम तालाब खनन के संदर्भ में भी काम करते हैं और इस प्रकार के जो काम करते हैं तो जो भी हमारा टीम लीडर है, ग्रुप लीडर है, उसके सिग्नेचर से हम उसकी प्रामाणिकता अपने कार्यक्रम अधिकारी को बता सकते हैं, तो उसे हमें लिखना चाहिए। तो ऐसे दो वर्ष में आप B प्रमाण पत्र की पात्रता रखते हैं। अब आ जाते हैं C प्रमाण पत्र पर। तो जिन विद्यार्थियों ने एक साल में लिया है, वे जो ए सर्टिफिकेट लेके आए वे एक साल में B प्रमाण पत्र ले सकते हैं, और ऐसे विद्यार्थी चाहें तो सेकेंड ईयर में ही C प्रमाण पत्र भी ले सकते हैं। C प्रमाण पत्र के लिए आपको एक वर्ष काम करना आवश्यक है, 120 घंटे का, क्योंकि आप ऑलरेडी 220, 240 घंटे का काम करके आए हुए हैं, B प्रमाण पत्र आपके पास है।
जिन पर B प्रमाण पत्र है, केवल वे ही C प्रमाण पत्र की पात्रता रखते हैं। तो आप उसमें C प्रमाण पत्र की परीक्षा में बैठ सकते हैं। और C प्रमाण पत्र के लिए बाकी सारी गतिविधियाँ लगभग वही हैं जो हम A और B प्रमाण पत्र के लिए करते हैं। उसी प्रकार से हम ओरिएंटेशन प्रोग्राम करते हैं, उनमें अपना, अपनी सहभागिता दिखाते हैं। जो सोसाइटी एंगेजमेंट के कार्यक्रम है, समाज सेवा के माध्यम से हम जो काम करते हैं, वे सारे के सारे कार्यक्रम भी हम इसमें करते हैं, उनमें सहयोग करते हैं, स्वयं भी भाग लेते हैं। और एक हमें प्रोजेक्ट फ़ाइल बनानी पड़ती है। C प्रमाण पत्र के लिए एक जो विशेष अलग से योग्यता है, वो केवल यही है कि आपको एक अलग से प्रोजेक्ट फ़ाइल बनानी होती है, मिनिमम 40 और 50 पेज की। और ये टंकित होनी चाहिए, बाकायदा टाइप, कंप्यूटर टाइप से होनी चाहिए और इसके एक पूरा प्रोग्रामिंग होनी चाहिए। ऐसे ही कुछ तो भी नहीं लिखना है। अब ये प्रोग्रामिंग होगी कैसे? हम किसी एक प्रोजेक्ट पर काम करते हैं, चाहे हम पर्यावरण संरक्षण के संदर्भ में काम करें तो हमें किसी वृक्ष लगाने से लेके वृक्षों के संरक्षण के संदर्भ में हमने पिछले तीन वर्षों में जब से हम NSS में हैं, हमने क्या क्या योगदान दिया है, हमने कितने वृक्ष लगाए हैं और वो कितना ज़िंदा है, कहाँ लगाए हैं, उनकी सुरक्षा की क्या व्यवस्था है, ये सारी की सारी जहाँ हम लगा रहे हैं तो जिन व्यक्ति के संदर्भ में, क्यों हम 24 घंटे वहाँ खड़े नहीं रह सकते, तो हम ऐसे स्थान पर लगा रहे हैं जहाँ कोई उसमें रखवाली कर रहा है, उस व्यक्ति से हम लेके आएँगे कि हाँ साहब इन्होंने यहाँ पाँच वृक्ष लगाए थे, इनमें से तीन ज़िंदा हैं और ये बराबर उनको देख रेख कर रहे हैं। तो पर्यावरण के संरक्षण, वृक्षारोपण के संदर्भ में भी हम बना सकते हैं, ड्रग एब्यूज प्रिवेंशन के संदर्भ में भी हम बना सकते हैं। किसी ऐसी बस्ती में हम गए जहाँ नशे की प्रवृत्ति वाले लोग ज्यादा हैं, हमने उनको जागरूक किया, हमने डॉक्टर्स की टीम को ले जाके वहां काम किया, या रेड रिबन क्लब के माध्यम से हमने वहां काम किया, तो हम वो सारी की सारी चीजों को भी अपनी एक फाइलिंग कर सकते हैं, उसकी पूरी प्रोग्रामिंग कर सकते हैं और उसके माध्यम से हम अपने प्रोजेक्ट को प्रस्तुत कर सकते हैं कि ये जब मैं गया था तब ये पोजीशन थी, उसके बाद मैंने ये काम किया, वर्तमान में ये पोजीशन है, और उसकी प्रमाणीकरण का एक प्रमाण, किस व्यक्ति का प्रमाण, अगर किसी पार्षद के मोहल्ले में आप काम कर रहे हैं, किसी वार्ड में आप काम कर रहे हैं, तो पार्षद से आप उसका प्रमाणीकरण ले सकते हैं। किसी ग्रामीण क्षेत्र में आप काम कर कर रहे हैं तो आप सरपंच से भी उसके बारे में प्रमाणीकरण ले सकते हैं। तो इस प्रकार से आप एक ठोस काम जो आपने किया है वह काम आपका बहुत महत्वपूर्ण होता है और उसके आधार पर आपको C प्रमाण पत्र की पात्रता होती है। उसकी परीक्षा के लिए भी उसी प्रकार से टीम होती है और विश्वविद्यालय लेवल पर इसमें कोऑर्डिनेटर साहब भी सम्मिलित होते हैं और वहां इसकी पूरी की पूरी आपकी परीक्षा आयोजित होती है। तो आपने क्या काम किया है, यदि आपने काम किया है तो आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ उस काम की प्रस्तावना को बता सकते हैं कि इस प्रकार से हमने काम किया है। क्षेत्र कोई सा भी हो सकता है। यदि कुछ बच्चों ने इस कोविड 19 के दौरान वैक्सीनेशन प्रोग्राम है या पूर्व में मास्क वितरण है या फ़ूड वितरण के कार्यक्रम जो हमने किए पैकेट्स, या आयुष मंत्रालय के द्वारा जो हमें औषधि दी गई थी, जो काढ़ा दिया गया था, उसका अगर हमने वितरण किया है, डॉक्टर्स की टीम को सहयोग किया है, तो हम उस चीज को भी अपने सी प्रमाण पत्र के लिए आधार बना सकते हैं कि हमने ये काम किया है, हमारा ये रिजल्ट रहा है और इस प्रकार से। और ऐसे काम करने वालों को जिला प्रशासन ने अपने स्तर पर सम्मानित भी किया है, तो उनके सर्टिफिकेट्स हैं तो वो भी आप लगाइए। अगर किसी ने काम करने के दौरान आपको सम्मान पत्र दिया है, आपका प्रशंसा पत्र दिया है, तो वो प्रशंसा पत्र या वो सम्मान पत्र भी आपके साथ होना चाहिए। साथ ही साथ आपके कार्यक्रम अधिकारी का भी एक पत्र होना चाहिए कि ये बच्चा सी प्रमाण पत्र के लिए इस दिशा में काम कर रहा है और इसने ये काम किया है, इसका ये अपना मौलिक काम है। संस्था के प्राचार्य के द्वारा वो फॉरवर्ड होना चाहिए, आगे अग्रेसित होना चाहिए, तभी वो प्रमाण पत्र के लिए आप पात्र होंगे। तो एक सी प्रमाण पत्र के लिए इस प्रकार से फाइलिंग होती है। तो ये तीन प्रकार के आपके प्रमाण पत्र हैं। मैं इसमें कुछ एक चार्ट के माध्यम से आपको अभी पूरी जानकारी दूँगा संक्षेप में कि इसमें आप क्या-क्या और कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, उनके कितने घंटे निर्धारित कर सकते हैं, कैसे कैसे साल भर की योजना है उसको कैसे हम बना सकते हैं। इस चार्ट में आप देखेंगे अभी थोड़ी देर में मैं आपको बताऊँगा। अब इन प्रमाण पत्रों का लाभ क्या है, ये सबसे बड़ी बात है। तो आज से पहले जब NSS प्रारंभ हुई थी तब इस प्रकार की कोई योजना नहीं थी। बाद में 240 घंटे का एक प्रमाण पत्र विश्वविद्यालय के कुलपति द्वारा जारी किया जाता था कि इस बच्चे ने 240 घंटे NSS में काम किया है और वही एक प्रमाण पत्र थी। लेकिन बाद में जो NSS के कर्ता धर्ता हैं, राष्ट्रीय लेवल से लेके प्रांतीय लेवल तक, राज्य स्तर तक, तो उन्होंने चिंतन मंथन किया, क्योंकि अन्य और जो समानांतर योजनाएँ शासकीय चल रही हैं उनमें प्रमाण पत्र की व्यवस्था थी, तो उन्होंने ए, B और C प्रमाण पत्र की पात्रता की व्यवस्था राष्ट्रीय सेवा योजना में भी की है। यदि आप सी प्रमाण पत्रधारी हैं, B और C प्रमाण पत्रधारी हैं, तो आप स्टेट लेवल अवार्ड के लिए पात्र हो जाते हैं। आप जो स्टेट स्तर पर, राज्य स्तर पर जो पुरस्कार मिलता है राष्ट्रीय सेवा योजना का, उसके लिए आप पात्रता ग्रहित कर लेते हैं या पात्रता आपको हो जाती है। साथ ही साथ जो स्टेट लेवल कैंप्स हैं, उन स्टेट लेवल कैंप्स में भी आपको भाग लेने की पात्रता मिल जाती है। जिन विद्यार्थियों पर B और C प्रमाण पत्र नहीं है, वे राज्य स्तरीय शिविर में नहीं जा सकते हैं। तो राज्य स्तरीय शिविर में भी आप तभी जाएँगे जब आप पे B और C प्रमाण पत्र होता है। राज्य स्तरीय शिविर जस्ट लाइक जैसे आईएएस की एक वो होता है कि आप किस बैच के आईएएस हैं, तो राज्य स्तरीय शिविरों का भी NSS में कुछ इसी प्रकार का महत्व है कि आपने किस बैच में स्टेट लेवल कैंप किया है। स्टेट लेवल कैंप में आपको NSS के माध्यम से संपूर्ण बनाने का प्रयास किया जाता है स्टेट लेवल पर। और आप जब स्टेट लेवल कैंप कर लेते हैं तो उसके बाद आपको नेशनल लेवल कैंप्स हैं, आरडी परेड में जाने का भाग मिलता है और अन्य जो युवा उत्सव इत्यादि जो होते हैं उनमें आपको अवसर मिलता है। किसी समय आएँगे तो हम कौन-कौन से कैंप्स होते हैं NSS के, उसके बारे में भी मैं चर्चा आपसे करूँगा।
और इसमें कैसे हम भाग ले सकते हैं जिला लेवल से लेके और आपके इंटरनेशनल कैंप तक, बहुत सारे कैंप होते हैं, तो वो कैंप्स कैसे हम उसमें सहभागिता कर सकते हैं वो भी मैं चर्चा करूँगा। आज मैं सिर्फ चर्चा प्रमाण पत्र के संदर्भ में कर रहा हूँ और आप जब सी सर्टिफिकेट की जो फाइल बनवाएँगे तो उस फाइल के लिए, क्योंकि इसमें एक आपको तकनीकी ज्ञान की बहुत आवश्यकता होती है, तो उस तकनीकी ज्ञान के लिए आप अपने महाविद्यालय के कोई सामाजिक विज्ञान के कोई भी प्रोफेसर, चाहे वो समाजशास्त्र के हों, इतिहास के हों, इकोनॉमिक्स के हों, पॉलिटिकल साइंस के हों, ज्योग्राफी के, किसी के भी जो आपके हैं, तो आप उनसे एक प्रोजेक्ट प्लानिंग प्लानिंग पर चर्चा अवश्य करें, क्योंकि ये लोग रिसर्च कराते रहते हैं और हमारी फाइल भी बिल्कुल वैसी ही होनी चाहिए जैसे जो पीएचडी धारी बच्चा जो रिसर्च करता है तो उससे कम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हमारी फाइल एकदम से क्लीन हो तो उसके लिए एक प्रोजेक्ट प्लानिंग हो कि हमें 30-40 पेज, 40-50 पेज में ये लिखना है, तो उसमें प्रश्नावली कैसे तैयार करें, साक्षात्कार कैसे हो, अनुसूची का संकेतन कैसे तैयार करें, कि कोई हमें अनुसूची देनी है कि हमने ये पैरामीटर तय किया था, अब ये है तो उसका कोई संकेतन होगा, तो वो संकेतन कैसा हो, उसकी सारणीयन कैसी हो, और उसके साथ साथ जो प्रतिवेदन लेखन है ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपका लेखन जो है वो आकर्षक होना चाहिए। यदि आकर्षक नहीं है तो कोई उसे देखेगा नहीं। तो आपका प्रतिवेदन लेखन कितना आकर्षक है इसके लिए भी आपको प्रयास करना चाहिए। आप अपने जो महाविद्यालय के लिटरेचर के टीचर्स हैं, चाहे वो हिंदी लिटरेचर हो या इंग्लिश लिटरेचर हो, तो आप चाहें तो आप उनकी मदद अपने इस प्रोजेक्ट फाइल को तैयार करने में भी ले सकते हैं। और अब मैं इस, ये आप सारणी देखिए, ये चार्ट देखिए, इसमें मैं एक संक्षेप में आपको चर्चा करूँगा कि आप क्या-क्या सी प्रमाण पत्र के लिए बना सकते हैं। तो उसमें अपना नाम, पिता का नाम पहले कॉलम में, क्रमांक के बाद नाम, पिता का नाम। दूसरा अनिवार्य गतिविधियों के घंटे। अब इस अनिवार्य गतिविधियों में दिशा निर्देशन है, अभिमुखीकरण है, यातायात नियम और नागरिक बोध है, पीटी, योगा और खेल है। क्योंकि हम जो गणतंत्र दिवस परेड में जाते हैं तो वहाँ हम परेड भी करते हैं, तो आप योगा की ट्रेनिंग जो है वो आप अपने यहाँ जो महाविद्यालय में योग टीचर हैं या खेल टीचर हैं, क्रीड़ा अधिकारी, स्पोर्ट टीचर, आप उनसे उनकी मदद ले सकते हैं। और जो ड्रिल वगैरह की, परेड की जो आपको वो चर्चा करनी है या जानकारी लेनी है या आपको स्वयं करना है, तो वो आप अपने महाविद्यालय या दूसरे अन्य महाविद्यालय के जो एनसीसी अफसर हैं या एनसीसी का कोई सीनियर वॉलंटियर है, आप उसकी मदद से ड्रिल और परेड की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार ये कर सकते हैं। और देखें इसमें, इसके अलावा आप जो रासेयो गीत हैं, इन रासेयो गीत की प्रैक्टिस कर सकते हैं, जो मैंने पहले भी चर्चा आपसे की, जो डायरी में दिए हैं। दूसरा इसमें कॉलम है पर्यावरण संरक्षण, और इसके लिए कितने कार्य घंटे हैं ये भी आपको बराबर देने होंगे। तो पर्यावरण संरक्षण, इसमें वृक्ष गंगा रैली का कार्यक्रम है, ग्राम और बस्ती में दिवा शिविर आयोजित कर कर स्वच्छता के संदर्भ में है, ऊर्जा विकास के संबंध में है, आप सौर ऊर्जा इत्यादि, गोबर गैस प्लांट वगैरह इसमें क्या सहयोग कर सकते हैं, कैसे लोगों को जागरूक कर सकते हैं, वो सारी चीजें हैं। और वन्य जीव प्राणियों का संरक्षण के संदर्भ में भी चर्चा है। तो इस प्रकार इस कॉलम में हम ये काम कर सकते हैं अपने सी सी प्रमाण पत्र के सिलसिले में। और हम देखें अगला कॉलम इसमें है चयनात्मक गतिविधि। और चयनात्मक गतिविधियों में जो हम कार्य घंटे निर्धारित करेंगे उसमें साक्षरता कार्य है। कुछ बच्चे दलित बस्तियों में जाकर बच्चों को पढ़ाते हैं, कुछ बच्चे गरीब बच्चों को जो सड़क किनारे तंबुओं में रह रहे हैं उनके बच्चों को भी शिक्षा देते हैं। ऐसे कई बच्चे कई जगह हैं। तो ऐसा जो काम कर रहे हैं उनको भी कितने घंटे आपने काम किया और किसके नेतृत्व में किया, इसका प्रमाणीकरण आपके कार्यक्रम अधिकारी देंगे, वो आपको लिखना है। तो इसमें हम और देखें चयनात्मक गतिविधि में हम एक जो बुक कार्य, बुक बैंक टाइप की एक व्यवस्था भी हम कर सकते हैं। जो गरीब बच्चे हैं, चाहे वो हमारे महाविद्यालय के हैं, चाहे किसी स्कूल के हैं, उनके लिए हम जो सीनियर बॉयज हैं उनसे हम उनकी किताबें ले लें, क्योंकि उनके लिए पढ़ाई के बाद उन किताबों का कोई मूल्य वैसे नहीं है और वो रद्दी में बेचें, उससे अच्छा किसी के काम आए। तो हम उनसे ऐसे किताबें एकत्रित करके और उन बच्चों के लिए बुक बैंक चला सकते हैं जिनके पास किताब खरीदने के लिए पैसे नहीं है। तो ऐसे कार्यक्रम भी हम कर सकते हैं और इसके आधार पर भी सी प्रमाण पत्र के लिए अपनी फाइलिंग कंप्लीट कर सकते हैं। और देखें इसमें क्या गतिविधि है, तो इसमें हम जो रोजगार प्रशिक्षण के कार्यक्रम है उनको भी हम आयोजित करा सकते हैं। साथ ही साथ स्वास्थ्य गतिविधियों के संदर्भ में जो हम काम करते हैं तो इसमें प्राथमिक उपचार के संबंध में है, स्वास्थ्य शिविर के संबंध में है, विकलांगों की सहायता के संदर्भ में भी हम काम कर सकते हैं, रेड क्रॉस के साथ काम कर सकते हैं, ब्लड डोनेशन के काम कर सकते हैं, नेत्रदान संबंधी जागरूकता कार्यक्रम कर सकते हैं और जैसे अब वैक्सीन के बारे में हमने चर्चा की तो वैक्सीन के सिलसिले में भी हम काम कर सकते हैं कि हम संपूर्ण वैक्सीनेशन के लिए कैसे काम करें। तो इसके अलावा हम आर्थिक विकास के जो इस संदर्भ में प्रोजेक्ट बना सकते हैं तो उसमें अन्न भंडारण के संबंध में, कृषि कार्य के संदर्भ में, स्थानीय निर्माण के संदर्भ में और जो अल्प बचत कार्यक्रम है इनके संदर्भ में भी हम काम कर सकते हैं अपनी गो, गोद ग्राम बस्तियों में। अगर हम कृषि संबंधित कोई काम कर रहे हैं तो वो फसल चक्र अपना रहे हैं नहीं किसान, उसके बारे में हम बता सकते हैं। उनका मृदा परीक्षण जो है, मिट्टी परीक्षण से संबंधित, तो उसके लिए वो क्या कर रहे हैं, हम नजदीकी जो कृषि विज्ञान केंद्र है उसमें जाके उनके मिट्टी परीक्षण में सहयोग कर सकते हैं। जैविक खाद का क्या प्रयोग कर रहे हैं वो, किस विधि से वो खाद निर्माण कर रहे हैं, क्या नाडेप टाका विधि है, केंचुआ खाद है, क्या है, वो सारी की सारी चीजें, जैविक खाद कैसे तैयार करें और कैसे हम उनको प्रोत्साहित कर सकते हैं। तो ये सिलसिले में जो ग्रामीण बच्चे हैं वो आराम से इन विषयों पर काम कर सकते हैं। अल्प बचत जैसे कार्यक्रम भी कर सकते हैं पोस्ट ऑफिस के माध्यम से, छोटी छोटी बचत योजनाएं बैंकों के माध्यम से, और जो सहकारी माध्यम से, अपने सहकार के माध्यम से लोग मिलके एक ग्रुप बना के, चाहे वो महिलाएँ हैं या पुरुष हैं, वो एक छोटा सहकारी ग्रुप बनाए, अपना संगठन बनाए और उसके माध्यम से अल्प बचत जैसी योजनाओं को क्रियान्वित करें, जिससे समय आने पर ये बचत उनके काम आए। तो ऐसे कार्यक्रमों के लिए जागरूकता हम अपने गोद ग्राम बस्तियों में चला सकते हैं। इसके आधार पर भी आपको सी प्रमाण पत्र मिल सकता है। समाज सेवा के लिए भी हम काम कर सकते हैं, जिसके बहुत सारे जो आधार हैं उनको हम अपना सकते हैं, जिसमें सामाजिक सर्वेक्षण है, प्रदर्शनी या रैलियाँ हैं, जो हम विभिन्न प्रकार की रैलियाँ निकालते भी हैं, और अल्पकालिक जो सेवा है, कई बार ऐसी कोई परिस्थिति आ जाती है कि हमें तत्काल सेवा की अवसर पड़ती है, बाढ़ है, सूखा है, कोई हादसा हो गया, कोई दुर्घटना हो गई, तो उसमें एक सामाजिक सहयोग जैसा हम काम कर सकते हैं और निराश्रितों की से, से, सेवा और सहायता कर सकते हैं। तो इस प्रकार से कुष्ठ आश्रम वगैरह में, अंधाश्रम वगैरह में हम काम कर सकते हैं, सेवा कर सकते हैं और उनको सहयोग प्रदान कर सकते हैं। अन्य गतिविधियों में हम जो अपने कार्य घंटे निर्धारित कर सकते हैं, तो महाविद्यालय में या विद्यालय में साफ सफाई की व्यवस्था है या उसके सिलसिले में हमें काम करना है। सलाहकार समिति के अनुसार जो अन्य कार्य सुझाए गए हैं, सलाहकार समिति जो हमारे प्रत्येक यूनिट में बनाई जाती है, वो वो अपने क्या विचार रख रहे हैं, NSS में क्या कार्य होने चाहिए, तो उसके सिलसिले में भी हम काम कर सकते हैं। साथ ही साथ नेत्र परीक्षण शिविर है या यातायात के लिए प्रारंभिक दौर पर जो लर्निंग लाइसेंस कैंप वगैरह जैसे आयोजन भी हम कर सकते हैं, छोटे-छोटे और अन्य आयोजन हम अपने महाविद्यालय या विद्यालय में करा सकते हैं, कर सकते हैं, उसमें सहयोग कर सकते हैं और अपने स्तर पर सहयोग करेंगे तो उसका लाभ भी हमें मिलेगा। और इस प्रकार टोटल आपने पूर्ण ये पूरे जो कार्यक्रम आपने किए हैं, तो इस चार्ट में लास्ट में आपको इन काम को करने में आपको टोटल कितने घंटे का समय लगा, यानी जो 120 घंटे आपने टोटल काम किया है, उस टोटल काम को आपको इसमें लिखना है। और लास्ट के उसमें जो कॉलम में विशेष दिया है, उस विशेष में आपके अपने अनुभव क्या रहे इस काम को करने से, क्योंकि हमारा जो मोटो है, जो ध्येय वाक्य हमारा समाज सेवा के माध्यम से व्यक्तित्व का विकास, तो आपने ये जो काम किया है सी प्रमाण पत्र के लिए 120 घंटे आपने इन विभिन्न क्षेत्रों में, जो क्षेत्र मैंने बताया आपको, इनमें से कोई सा भी एक क्षेत्र आप अपना सकते हैं, तो आपका स्वयं का अनुभव क्या कहता है, कैसा लगा, क्या आपको लगा कि आपने कुछ जानकारी ली, क्या आपको लगा कि आप किसी के काम आए, क्या आपको खुशी मिली, ये सारी की सारी चीजें हम लिखते हैं। इन प्रमाण पत्रों की ए, B और C प्रमाण पत्रों का लाभ हमें विभिन्न स्तर पर आगे हम जब जाते हैं तब मिलता है। हम कहीं बड़ी परीक्षा, किसी महाविद्यालय में एडमिशन लेते हैं, विश्वविद्यालय में एडमिशन लेते हैं, तो हमें उसमें इसका लाभ मिलता है। हम जब नौकरी या कहीं और जाते हैं, ट्राई करते हैं, तो जब दो समान व्यक्ति होते हैं और उनके बराबर अंक होते हैं, तो वो ये देखते हैं कि किस पे NSS या एनसीसी जैसे संस्थाओं के प्रमाण पत्र हैं, उनको वो प्राथमिकता देते हैं, उनके अंक निर्धारित करते हैं। साथ ही साथ वर्तमान में अब सामाजिक क्षेत्र में काम करने वालों को पहली प्राथमिकता दी जा रही है, क्योंकि सारे के सारे काम जो भी हैं वो समाज से जुड़े हुए हैं, समुदाय से जुड़े हुए हैं। तो कम्युनिटी के बीच में ये व्यक्ति काम करने लायक है या नहीं है, वह भी व्यक्ति इन प्रमाण पत्रों के आधार पर तय कर लेता है कि इस व्यक्ति ने ए, B और C प्रमाण पत्र राष्ट्रीय सेवा योजना जैसे संगठन के माध्यम से काम करके प्राप्त किया है, अर्थात यह पूर्णतः व्यवहारिक व्यक्ति है और इसको इस सेवा कार्य के लिए चुना जा सकता है। तो ऐसे तमाम प्रकार के आपको इसके लाभ हैं। आगे भविष्य में भी जो और अन्य लाभ हैं, अन्य प्रमाण पत्रों की चर्चा है, वो मैं और करूँगा। ये मुख्य तीन ए B C प्रमाण पत्र हैं, इनकी आज मैंने चर्चा की। मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोग जो प्रमाण पत्रों के संदर्भ में जानना चाहते थे, कैसे C प्रमाण पत्र के लिए फाइल बने, कैसे B प्रमाण पत्र की हम पात्रता प्राप्त कर सकते हैं, ये समझे होंगे। इसके लिए मैं एक चीज और आपको क्लियर कर देना चाहूंगा कि आप कहीं से भी ये ना सोचें कि अगर आपने पंजीयन नहीं भी कराया तो आपको प्रमाण पत्र मिल जाएगा किसी भी जुगाड़ या इत्यादि व्यवस्था से, क्योंकि आप जो प्रारंभिक दौर में पंजीयन कराते हैं वह पंजीयन की पूरी की पूरी लिस्ट विश्वविद्यालय जाती है और आप बैक डेट में अपना पंजीयन नहीं करा सकते। तो सबसे पहली प्राथमिकता आपकी ये है कि आप अपने कार्यक्रम अधिकारी से मिलकर अपना पंजीयन सुनिश्चित कर लें। पंजीयन कराने के बाद ही आपको इन प्रमाण पत्रों का लाभ मिलेगा। बिना पंजीयन के आपको किसी भी प्रमाण पत्र का, NSS के किसी भी प्रमाण पत्र का लाभ नहीं मिल सकता। और जब बच्चा बाद में फंस जाता है कहीं नौकरी वोकरी पे, वो कहते हैं NSS का प्रमाण पत्र लाइए, तो वो अपने कार्यक्रम अधिकारी के पास आके, हमसे कई बार कहा लोगों ने कि सर वो हमें कैसे भी करके प्रमाण पत्र दे दो, आप साहब वहां नौकरी में जरूरी है, वो मांग रहे हैं, और आपने पहले वो काम किया नहीं, क्योंकि वो सारा आपका रजिस्ट्रेशन रहता है, आपका नंबर रहता है, किस वर्ष में आपने किया है। तो जब तक वो चीज नहीं है आपको प्रमाण पत्र का लाभ नहीं मिल सकता। मुझे विश्वास है आपकी सारी समस्याएं, जिज्ञासाएं NSS को लेके जो थी, प्रमाण पत्र को लेके जो थी, वो इस वीडियो के माध्यम से दूर हुई होंगी। मुझे ये भी विश्वास है कि आपने ये वीडियो पूरा देखा होगा। आपके जो सुझाव हैं वो कमेंट्स बॉक्स के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। अगर आपकी कोई प्रश्न भी है तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। आपको यदि ये वीडियो पसंद हो तो आप पहले की तरह इसको लाइक भी करें, साथ ही साथ अपने मित्रों के लिए इसको शेयर भी करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, क्योंकि NSS किसी एक प्रदेश या एक ज़िले की NSS नहीं है, NSS पूरे विश्व भारत में चलती है, पूरे भारतवर्ष के लिए है और इसमें पूरे भारत के लगभग 40 लाख स्वयंसेवक जुड़ते हैं प्रतिवर्ष इसमें हैं। तो मैं चाहूंगा कि आप अगर शेयर अपने मित्रों को करें, चाहे वो किसी भी प्रांत में रहते हैं, तो ये इसकी जानकारी उनको वहां मिलेगी और वो NSS से जुड़ेंगे। तो आपने ये वीडियो देखा, आपको बहुत मैं आभार देता हूं और एक बार पुनः ये निवेदन जरूर करूंगा कि यदि आपने अभी तक Itihas vimarsh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ ही साथ बेल आइकन पर जाएं और ऑल के ऑप्शन पर जाएं, जिससे कि इस चैनल के माध्यम से जो मैं समय समय पर आपके लिए वीडियोस लाता हूं उसका लाभ आपको सबसे पहले मिले, सारे नोटिफिकेशंस आपको पहले मिले। तो आप इससे जुड़ें, लोगों को प्रेरित करें।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।